है नाव यार गाइब दिसकस्ट अबाओट दा ग्राफ इन मेकैनिक्स जो यहां त्रिकी में यहां त्रिकी में जो वक्त रहें वह कितने हैं यह हैं एक्स टी कर्व एक्स वर्सेस टी जैसे भारत बनाम पाकिस्तान तो कैसे लिखते हैं इंडिया वर्सेस पाग तो यह इंडिया वर्सेस पाग डैस करके इसे लिखते हैं एक्स वर्सेस टी एक्स बनाम टी तो ऐसे लिखते हैं तो एक्स टी वी टी इतने कर्व अब इनसे हम क्या निकालेंगे तो इनकी स्ट्रोप नेचर और एरिया वांडेट दफकर एनकी प्रमणता से कोई नई राश्य मिल जाएगी धाल से और इनके शेत्रफल से कोई नई राश्य मिलेगे कैसे कब इनकी स्ट्रोप चैंज होगी क्या कैसे तो एक बार देखेगा जब भी हम कहीं ऐसे स्ट्रोप के बारे में निकालेंगे तो स्ट्रोप होती है एक स्ट्रोप करने से रेशियो करने से अगर कोई क्वाटिटी बनती है तो स्लोप होगी नहीं बनती तो नहीं होगी और अगर इनसे एरिया निकालने शेत्र वाल तो दोनों का ही प्राड़क्त हो जाता है एक्सक्स की बैलू का प्राड़क्त होता है कोई नहीं फिजिकल कॉंटिटी को रिप्रेजेंट करें नहीं भौतिक राश्वा तो वहां पार चेंगे अब हम देखते हैं वन बाई-वन करके कि एक्सटी करण तो एक्सटी करण जो है अब ऐसे जब करेंगे तो इसकी एम जो होगी टाइन थीटा एक्स वाइटी होगी और एक्स वाइटी डिस्टैंस अपॉन टाइम स्पीड हो जाएगी इसको हम भी लिख सकते हैं तो वी पॉस्टू टेंग तीटा बनेगा इसका इसका एजमपल देख लीजिए जैसे एक्स टी है सेकेंड मीटर यह है यह है यह थार्टी डिगरी यह थार्टी डिगरी तो वी ए रेशियो वी बी तो देखे टैन है डिए क्या हो जाएगा यह थार्टी एक लिए और बी के लिए कितना हो जाया का फूरा एंगल 60 तो यह वान पाई हूट दी रिश्चू रूट दी तो अब इसको और सोल्ट करके पोशन डाल सकते हैं यह है यह है यह जिए है यह सिर्ट है इसके लिए आप शॉल्ट कर सकते हैं वी ए रेशियो वी बी रेशियो वी से क्लियर इसका बांडेज एरिया जो है अगर निकालते भी एक्स वार्सिस टी का एरिया तो एक्स इंटू टी आता और यह भी किसी भी क्वांटिटी को रेप्रेजेंट नहीं करता है नौट बीकॉ प्राश को अगर्ट नहीं करता तो यह यह होगा अगर हम वी ती कर्व निकालें कि वी टी कर्व कर देखिएगा वी ती कर्व में क्या होगा वी इसकी अगर स्लोप देखें तो इसकेश में आप डाल सकते हैं यह थी सेकंड है यह भी मीटर पर सेकंड है यहां पर हमने आप यह दो पार्टिकल लिए यह थार्टी डिग्री और यह थी तो एक का एकसी रेशन का रेशियो कूछ सकता है तो उन्हों के त्रोणों का अनुपार तो इसकेश में यह बन जाएगा अब हम इसका एडिया वांडेट का निकालते हैं तो एक जाइश का रिप्रजेंट करें देखिए वी ती है अगर आप इसका एडिया लेते हैं तो वी एटूटी आएगा और वी इंटूटी क्या होता है एकस अब यह दिस्टेंस भी हो सकता है और दिस्पेस्मेंट भी हो सकता है दूरी भी विश्थापन भी होगा तो कब होगी दूरी और कब होगा विश्थापन सब्सक्राइब कर देना यह जैसे कोई कर्व है कि वी ती है और यह इस तरीके से भी रहे है तो जहां से बेंड हो उस जगह से जोटरी लाइन कर देना यह जैसे मांड़ों ट्वंटी है यह माइनस कुंटी है टू पोर शीक्स एक है तो जो लास्ट में आएगा वो टोटल टाइम है कि सब एरिया है तो टोटल डिस्टैंस तब होगी कुल दूरी हमने डीवां से रिनॉट किया जब सभी एरिया एड करते हैं कि मैंने बताया था दूरी कमी निगेटिव नहीं होती और नेट इस्प्लेश्मेंट तक होगा इस पॉर्म नेचे वाला पार्ट निगेटिव रखने एवन प्लस एटू प्लस एट्री माइनस एफ बैट इस्प्रीड अवरेज विलासिटी में टोटल डिस्टैंस अपॉन टाइम एप डिस्प्लेस्मेंट अपॉन तो इस ब्सक्राइब यह निकाल के तो पूग्यें टो कि तरा आजाता है तो हम डिरेक्ट लिखे रहे रहें एवन की बहून आ जाएगी 20 एक लिवाज सब्सक्राइब कर देंगे तो देखेंगा ट्वंटी सिस्टी यह आजाएगा इतना आएगा सब्सक्राइब कर देखेंगे तो देखेंगा अम यहां पर करके दिखाएगा अब आप सौल कर सकते हैं पर को सपिया लुश्चेट अगला को सब्सक्राइब कर दो जया है था सकते अबर्यों सब्सक्राइब या बसें अग्रुचम्पर शबाशन थेसंगे जेलेowment Asia फोल्त आप श्लीर के इक दीन अई को एक चार्शन का इस तरही का जाएगा अब जेकिएगा आधीक कर आधीक कर लास्ट एक्स कर्व यह चार पर रीपर्जेंट तो अब किस लोग नहीं होती है एप इस लोग करना और किसी भी कॉंटिपर इसका एरिया हो देखेंगे हैं अगर हम इसका एरिया निपाल रहें तो यह आएगा अब देखिए कि यह हम जानते हैं वी इक्वाज टू यू प्लस एटी तो वी एक माइनस वी इक्वास टू एटू टी इनी इसको क्या करे सकते हैं चेंज इन वेलासिटी तो एटी का रोगा जो एडिया है एडिया वह किसके एक्वाल होगा डेल्टा वी और इसको लिखते हैं और अगर बाड़ी और जिन से चल रही है तो वी आई क्या होगा जी रोगा मूले विंदू में एगर इसकी तो वहां से वी आई के लिए जीरों होगी तो चेक रहते हैं इसके लिए एक जांपर कि एए पी कि ऐसे है कि यह सेकेंड है कि इसका कितना हो जाएगा कि कितना है एक और हाइट कितनी है कि प्रूस्ट हंडड़ आ जाएगा इसके को रहता है इसका वी एफ माइनस वी आई तो यह सब्सक्राइब पूछा जाएगा कि अंतिन बिंदु पर वस्तु का वेग्र क्या था क्या है तो यह वोगा वाट विल्वी दो वेलासिटी आट प्वाइंट अब देखेगा लास्ट करों है एक्स अब यह वाले ग्राप से क्या होगा एक्स करों का जब इंगा निकालेंगे ईठ्वाइब इसका ऑघ्राइब आजया एक्स अब जेक इसको रिप्रेजेंट करता है तो देखेए च्कारिए ज्लिय को स्वाइर फॉस्वार अग्स एच्वार इसको और श्राइंगे इसको और चेंज कर सकते हैं अगर हम इसमें देखेना मास से मर्टीप्लाइब कर दें तो यह है अब हमने इसमें एम से मर्टीप्लाइब कर दिया को और एंसे डिवाइड कर दिया तो यह वह जाएगा एंव इस्वाइब वाइटो आप एम वी आई स्कॉयर वाइटो और मीज़े अपॉंड एम रहे निदिए तो यह गर्णाटिक एनरजी वन जाएगी इसको लिख सकते हैं के एक और इसको इसको अपने एप एप आपन सब्सक्राइब कर देंगे अगर हम बनाना चाहिए तो द्रगमान से बुड़ा और द्रगमान से भाग कर दिया तो यह करती जोड़ जाके रूब में आगे इसका एक छोटा सा पॉस्टन ले लेते हैं कि यह आएगा को ओए बीशी को नियुक्त इसका एडिया निकाल दीकिशें आप इसके पार्ट कर दिए ऐसे एवन एफू एपटल कर देना के इसे एक पॉस्टू एवन प्लस एटिवसे जाएगा वन कितना होगा तुम और ट्वंटी का इसे आजाएगा वाट बाइस वाइटू बेस इंटू 5 प्लस एक टू कितना एक टू और सिक्सका गया और यह पूंटी तरह लेंग प्रेथ की तरह होगा लंपाई बुड़े चौड़ाई अब यहां फिर यह ट्रैंगल बंद रहा है तो इसका एडिया क्या होगा इसका एडिया आ एक वंबाई टू टू बेस इंतू वाइट थीक्षित प्लस एकटी प्लस टूंटी कितना एक तो यह आ गया माल लेते हैं आप से करते हैं यहां पर वेलासिटी क्या होगी तो देखेंगा एरिया होता है विए स्कायर मैनस भी आइस्कायर वाइट तो एलिया आया वन पॉंटी क्योंकि कहां से चनला स्टार्ट किया तो प्रारंबिक वेल जीरो विराम और स्था से स्टार्ट किया अब यह अगर माले इस जो बॉडिक चल रहे हैं यहां से उसका कुछ मास दिया गया होगा मास पॉस्टू 50 ग्राम तो चैन्ज इन काईनेटिक एनर्जी क्या होगा तो देखिए एगा एक पॉस्टू होता है डेल्टा के अपां एम तो यह है वन पॉंटी देल्टा के एक डेलेट करना है और मास्ट फिटी ग्राम को हम के जी में करना है तो देल्टा के यह देगा वाइन फुटी इंटू ग्राम कोई आए तो यह देखिए गा इंटू आपके अपां पॉटी अप्राम माश्टी इंट एक एक ड़्ू तो किनेटिक एनर्जी में चैन्ज कितना है एक ड़्ू आए जिक्स जोड़ गा तो इन दिस वीविद ग्लेट दा चैन्ज नेटिक एनर्जी इन पार एक?